दोस्तों आजके इस वीडियो में एक 32 इंच का LED टीवी है जिसमें सर्कृट का प्रॉब्लम हुआ और यह थंडरिन प्रॉब्लम हुए दोस्तों जो बिल्डी कड़कती है उसमें यह टीवी खराब हो गया और अभी इस टीवी का जब मैं जांच कर रहा हूं जब मैं देख र रहा है और जब मैं उसे बाहर से करेंट दे रहा हूं तो भी पैनल ग्लो नहीं कर रहा है यह इसका eC الخषन है और यहां यह पावर सेक्षन है दोस्तों जग लो काफी स्टेंटर पावर सेक्षन है और काफी दिनों से ये टीवी जल रहा था थंडिंग के वज़े से खराब हुआ नहीं तो ये टीवी अभी भी चलता रहता दोस्तों सी आटी टीवी का रेकॉर्डर है कि वो 15 साल 20 साल तक लगाता खराब नहीं हुए बट मैंने देखा है कि led tv किसी की यहां भी हो वो दो तीन साल में बस खराब हो नहीं होना है यह सबसे बड़ी प्रॉबलम है led tv की यह दोस्तों पैनल का कनेक्शन है यानि दो दो का जो एक का जो पेर है दो दो वायर उसका है दोनों के लिए अलग- कब तो भीतर में नहीं जुड़ा गया है यहाँ पर दुग वाइल है है पैनल का जो अब स्प्लाइज है उसके लिए अलगलग सप्लाइज के लिए दो अलग अलग दोस्तो इसमें कौाइल दिया गया है इसे एक ही क्वाइल आपको देखने को मिलता है अधर में और यह SMPS ट्रांस्फर्मर है और एक जो आप देख रहे हो कैपसेटर बड़ा सा यह दोस्तों मैं कैपसेटर है जो की ही फिल्टर के बाद SMPS में लगाया जाता है और यहाँ पर सबसे बड़ी प्राफलम यह कि अगर यह खराब होगा तो वही open market में इसे repair करना बहुत मुस्किल है क्योंकि यह twin board है यानि दोनों साइड इसमें समान लगा हुआ है और जितने भी MOSFET वेगर हैं जो वो बहुत ही चोटा है और circuit के opposite side में लगा हुआ है जो कि circuit के साथी बिल्कुल चिपका हुआ है और दिक्कत यह आती है कि जब आप मार्केट में यह MOSFET खोजने चाते हो तो आपको मिलेगा नहीं जैसा कि इसका पैनल इंवर्टर कनेक्शन जो है अभी जैसे नहीं आ रहा है तो बहुत ही आसाई से हम लोग अगर दूसरी जेनरल सर्कुट यह दी होता तो बहुत ही आसाई से उसे रिप्यर कर देते बट यह रिप्यर करना बहुत मुस्किल है और यह दोस्तू आप जो देख रहे हो यह पैनल का जो फीटा कनेक्शन है यहाँ पे पैनल का जो सर्कुट है दोस्तो इसके अलाबा भी एक सर्कुट बीच में लगाया गया है ताकि अच्छा स्पिक्चर क्वालिटी आ सके यह देखो और पैनल का जो सरक्रिट है उसे बहुत ही अच्छे से सेफ किया गया है प्लास्टिक का ये कवर से और ये जो दो बॉक्स आप देख रहे हो ये इसके अंदर ही दोस्तो दो बॉक्स बनागुआ है इस पिकर के लिए ताकि अच्छा सराउंडिंग साउंड आ सके और ये दोस्तो फूल फंसन बोर्ड है जिसे वीडियो बोर्ड भी करते हैं और वीडियो बोर्ड भी अभी तक टेस्ट नहीं हो पाया है क्योंकि इसका डिस्प्ले ही अन नहीं हो रहा है और इसका जो पावर सप्ला है वो भी फाइनली आउटपुट नहीं दे रहा है इस अब देख लो यह जो लेड वाई यलो और य Thom वाइड देख रहे हो यह ए ए वी इंपूट और अवी आउट पूट है दूसतोव डो इसमें ए वी इन है और एक एंवी आउट है इसके अलावा दूस्तों इस में दो VGA connection है और एक USB है इथरनेट बगर नहीं है क्योंकि यह पुराना सेट है पुराना सेट में इथरनेट आपको नहीं देखने को मिलता है और यह है दोस्तों इसका पैनल का जो फीता है यह बहुत ही अच्छे डंग से बनाये गया यह आप देख लो एक चौड़ा फीता है य प्लेन फिता में सब्सekरा दिकत यह होती गोफिक प्लेन होने के चांस होती है और कि अंदर जब कोई यह देखो यह वीजे कनेक्शन है और सारा कनेक्शन दोस्तों सिधे लीड पे है सबसे बड़ी दिक्कत किया होती है कि जब हम इसे दिवाल में डाल देते हैं तो वहाँ पे सेट करने में यह दिक्कत आती है और यह देख लो यहाँ पे आप जो चोटा IC देख रहे हो यह और एक यहाँ पे दोस्तों रेगलोटर IC है तो दोस्तों अगले वीडियो मैं इसको रिपेर करने का भी प्रयास करूंगा और उसका भी वीडियो बनाऊंगा तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द आएगा तो आप उसे भी जरूर देखना और यह काफिर स्टेंटर बोर्ड है LG का क्योंकि काफिर लंबा समय तक चलती है एक बार अगर आप ले दो तो काफिर लंबे समय तक यह खराब नहीं होती